आपने मंगल सुत का नाम सुना होगा बड़ी बड़ी एमोशनल पिच्चर आती हैं मंगल सुत के उपर इस तरी अपनी जान देने को त्यार होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सुत पर हाट डाले तो हीरों को गुस्सा आ जाता है जो महिला है वो आग बगुला हो जाती है उसमें सकती आ जाती है मेरा मंगल सुत छीना तो समझो मेरे पती के प्रान छीन दिये ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सुत की डालते हैं ताकि मंगल सुत रुबिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सुत में जो मनके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सोने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज़्यादा होती है मंगल सुत्र बेसिकली एक गले में पहनने का ऐसा एक अभुषण है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और टेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के वारे में आपको इसे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुरसों के और महिलाओं के यानि के जो नर है और नारी है दौनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूड़े भी पहन सकते हैं सभी पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सुत्र बहुत कमाल की चीज़ है उसको पहनना चाहिए और अगर आप उसे पहनते भी नहीं है तो कोई बात नहीं मगर उसे मानना जरूर चाहिए उसकी प्रेक्टिस जरूर करनी चाह में आपकी जान को खत्रा रहता है चाहिए आप नर है या नारी है या बच्चे है या पुरुस है या कोई भी आप है मंगल सुत का मतलब है जो कल्यान करे यानि मंगल और सुत्र यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत्र बोलते है यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करें और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सूत हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सूत इन सूतों को ये सूतों लोगों का कल्यान करते थे बुद्ध की वाणी है 38 उन्होंने बताएं 38 महिलाओं के लिए पुर्सों के लिए बच्चों के लिए सबी के लिए समान है सबी के लिए बरावर है खाली महिलाओं के लिए नहीं है मगर पुर्सों ने इन नियमों पर चलना बंद कर दिया इसलिए पुरोसों ने इसकी महिमा खत्रम कर दी और महिला को जबर जस्ती दिया गया कि तुम्हें ये मंगल सूत्र मानने पड़ेंगे तुम्हें याद रहे इसलिए तुम्हारे गले में ये 1919 मनकों की माला यानि कि 1919 मोती इधर हैं मणी इधर हैं और 19 मणी इधर हैं काले रंग की काले मतलब काले लोग होते थे इसमें काले हैं और पीले धागे का मतलब है क्योंकि बुद्ध का जो रंग मानते हैं वो भगवा कलर को पीले रंग भी बोल देते हैं भगवा कलरगा धागा यानि बुद्ध की बचने बुद्ध ने बताया है तो मंगल सूत का मतलब है कि 38 वो बात है जो काले लोगों की है और जो भगवा ने बताई है इसलिए पिले धागे में है आपको याद रहे हैं इसलिए उनको 38 मनकों को आप गले में डाल लीजिए और मंगल क्या थे मंगल सूत क्या थे मंगल बचन क्या थे वो कौन सी कल्यानकारी बात थी वो कौन सी गुड टॉक्स थी गुड थी जो हमें 38 थी अर्टिस थी अपलाई करने थी वो गले में 38 मनके बांद के बस काम खतम हो गया और बाद में व्यापार में बदल गया जितना ज फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड़ दिया, बिसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा तो उसका जीवन बचेगा, पती अगर नहीं चलेगा तो पती का जीवन खत्रे में रहेगा, ऐसे ही अगर इस्त्री उन 38 सूत्रों को मानेगी, 38 बातों को मानेगी तो उसका जीवन क के बताता रहूंगा सबसे पहले जो महा मंगर सूत है उसके अनुसार बाल मतलब बोलते हैं मूर्गो जो पाप इखटा करता है अच्छे काम नहीं करता अपना धम में नहीं चलता अधम में घोता उसको बाल बोलते है चै माने और अए सेवना का मतलब है उसका सेवन नहीं करना चाहिए उसकी संगतिनी नहीं करने चाहिए उसका साथ नहीं करना चाहिए यानि कि जो मूर्ग है जो समझदार नहीं है जो पाप इखटा कर रहा है उसका संगतिन नहीं करना चाहिए दूसरा कहते हैं वो पंडितंग चै सेवना मतलब पंडितंग चै सेवना पंडितंग माने जो जानकार है चै माने और सेवन माने उनके साथ रहना चाहिए पूजा चै पूजनिय यानंग पूजा चै यानि पूजा करनी चाहिए उनकी जो पूजना के योग है ये मंगल में उत्तम हैं यानि मंगलों में ये उत्तम हैं तीन यहाँ पर हैं एक तो मूरों की संगती नहीं करनी चाहिए एक जानकारों की संगती करनी चाहिए और एक जो पूजनिय हैं उनकी पूजा करनी चाहिए मैं इसको विस्तार से आपको बताता हूँ कि ये क्या कहा गया है पहला है महामंगर सुत में मूरों की संगती नहीं करने चाहिए यानि कि मूरों के साथ में नहीं रहना चाहिए अब मूर क्या होते हैं? मूर वो होते हैं जो अपनी बुद्धी का इस्तमाल नहीं करते एधमिक होते हैं और आपको हमेशा कस्ट में डालते रहेंगे या तो आपका सामान बिखेड देंगे या आपका कहीं कोई नुकसान कराएंगे या किसी का कहीं नुक्सान कराएंगे, आपको पटवा देंगे, या कहीं सा उधार ले आएंगे, या आपके नाम का कुछ खा लेंगे, या आपकी पंका जहलेंगे, आपको पंका मार देंगे, आप कपले दोने के लिए कहेंगे, तो आपके कपले खराब कर देंगे, आपके करेंगे जिससे पाप इख Een रहता आता है अन्हें समझ नहीं होती कि यह अच्छा करम है पुण aesthet हैं तो पाप कर में क्या करेंगे वो शुराब प्येंगे जुआ खेलेंगे हत्या करेंगे या वेबचार करेंगे या जूट के साथ में रहते हैं और बेसक आप चोरी नहीं कड़ते हैं तो जब वो चोर पकड़े जाएंगे तो आपकी संगती हुने कारण पुलिस आपको भी पकड़ के लिए जाएगी फिर आपको सित्गना पड़ेगा कि मैंने चूरी नहीं की तो पुलिस पूछेगी फिर इनके साथ रहता क्यों था या सराब पीने वालों के साथ अगर आप रहोगे तो सराब आप ना भी पियोगे तो भी लोग कहेंगे ये सराबी है और आप मना भी करोगे तो कहेंगे फिर उनके साथ रहता क्यों था या आप जुआ खेलने दी, तो मोडों के साथ अगर आप रहोगे, तो कष्ट में रहोगे, इसलिए मोडों की संगती तुरंट छोड़ दनी चाहिए, तुरंट ये पहला मंगल मुत्तमंग है, यानि कि ये पहला उत्तमसूत है मंगल का, दूसरा कहते हैं कि अच्छे लोगों की संगती करनी चाहिए, जो पंडित हैं, जानकार हैं, समझदार हैं, तो जो जानकार लोग हैं, अगर संगती करोगे तो वो पैसा कमाएंगे, तो आपको पैसा कमाने का रास्ता मिलेगा, वो कोई अगर चोरी नहीं करेंगे तो आपका भी चोरी करने का सास नहीं होगा, वो कहीं किसी अच्छे काम के लिए जाएंगे तो आप उस अच्छे काम को सीख के आएंगे, इसलिए जानकारों की हमेसा संगती करनी चाहिए, उनके हमेसा साथ रहना चाहिए, तीसरा वो ये कहते हैं क जो पूजा करने योग है उसकी पूजा करनी चाहिए अब पूजा का जो मतलब है भारत में अभी तो बिगड़ चुका है पूजा का मतलब है कि कोई व्यक्ति है आप उसकी पूजा करनी है तो थाली में आप कुछ मुझा का मतलब है यह नहीं है पाली में जो पूजन सब्द बना है या पूजा बना है वो पूजन से बना है पूजन का मतलब है पू प्लस जन पू का मतलब है पावचन और पावचन का मतलब है पावन वचन और पावन वचन उनको बोलते हैं जो बुद्ध के वचन होते हैं बुद्ध के सारे ही वचन पावन है बुद्ध का एक भी ऐसा वचन नहीं है जो एपावन हो जो एपवित्र हो जो खराब हो ये कमाल की बात है बुद्ध के सारे वचनों में एक सिंगल वचन ऐसा नहीं है एक सिंगल बात ऐसी नहीं बताई उन्होंने जो बिलेंस भी हो यानि कि जो ना अच्छी हो ना खराब हो सारी बात ही अच्छी है उनकी, खराब का तो मतलब नहीं है तो पूक माने हैं पावन वचन उनको बुद्ध का वचन बोला जाता है और जन माने होता है जानन यानि जानना तो पूजन का मतलब है बुद्ध के वचनों को जानना तो पूजा का मतलब है बुद्ध के वचनों को जानना, समझना और उसको अंगिकार करके जीवन में अपलाई करना, टक्टिस करना, उन पर चलना अब पूजनिये कौन होगे? पूजनिये वो लोग होगे जो पहले से ही बुद्ध के वचन को जान रहे हैं, समझ रहे हैं और उस पे चल रहे हैं यानि ऐसे व्यक्ति जो ना चोरी करते हैं ना जो सराप पीते हैं ना वेवचार करते हैं ना नशा करते हैं ना वो हत्या करते हैं ऐसे व्यक्ति जो पांच सील पर चलते हैं वो पूझनी हैं और अगर आठ सील पर चलते हैं तो और ज्यादा पूझनी हैं और अगर वो सारे सी ङता है नाट है में तीन उन्होंने मंगल मुत्तम बताएं हैं आपके मंगल सूत्र के तीन मन के यह हैं यानी कि जब आप मंगल सूत्र पहने तो इसमें अपनी 88 मोति गिलने है और उनके जो पहला मोति है वो यह है कि आपको बुरे लोगों का साथ चोड़ना है दूसरी जो मोती है वो ये कहती है कि अच्छे लोगों का साथ करना है और तीसरा मोती ये कहता है कि आपने जो लोग सच हैं जो लोग जूट नहीं बोलते, पाप नहीं करते, पांसिल का पानें करते हैं उनके आपने पूजा करने हैं, उनकी बात को मानना है पूजन माने सम्मान भी होता है यानि कि उनकी बात को सम्मान देना है अगरवती धुबती लेकर उनके चलावती तरफ नहीं घूमना है और भी आगे मंगल सुत हैं क्योंकि ये तीन बताएं हैं पैते सोर हैं मैं एक एक करके आपको सारे बताऊंगा धन्यवाद आप अपने फेस्बुक पे अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बुद्ध थम्सर्णं रच्छामी थम्मंसर्णं बुद्ध थम्सर्णं रच्छामी थम्सर्णं